जैपान में एक घातक बैक्टीरिया ने तबाही मचा रखी है 48 घंटों में संक्रमित व्यक्ती की मौत हो रही है नमश्कार मैं हूँ आपके साथ स्पॉती सिंग और आप देख रहे हैं इन खबर आपको बता दें इन दिनों जैपान में एक दुरलब बिमारी के कारण लोगों में दहशत फैलती जा रही है इस जानलेवा इंफाक्शन के लगभग एक हजार मामले सामने आए है ये बिमारी मास खाने वाले बैक्टीरिया के कारण हो रही है जो बेहद ही घातक बिमारी है ये जैपान में मुख्य रूप से टोक्यो में तेजी से फैल रही है इसका नाम है स्टेप्टो कॉकल टॉक्सिक शॉक्ट सिंड्रॉम एस टी एसस जो एक संक्रमण आपको बता दें ऐसे संक्रमक बिमारी है स्टी एसस 48 घंटों के भीतर घातक हो सकती है और पीडित व्यक्ति की जान भी ले सकती है स्टी एसस या मास खाने वाला बैक्टीरिया के नाम से जाने जाने वाली ये बिमारी ये जैपान में तेजी से फैलती जा रही है और इससे कम समय में ही मृत्यू हो सकती है लोगों में खौफ इस बात का भी है क्योंकि इस बिमारी के तुलना कुरोना से की जा रही है जी हाँ, कुरोना दौर को भुलाया नहीं जा सकता ऐसे में अब इस खतरनाक इंफेक्शन ने लोगों में डर पैदा कर दिया है इसमें मृत्यूदर 30% तक है जेपान के राष्टिय संक्रमन रोग संस्थान के रिपोर्ट के अनुसार 2 जून तक देश भर में STSS के मामले की बात की जाये तो 970 तक पहुच गए है पिछले साल कुल 941 मामले सामने आये थे इस बैक्टीरिया के संपर्क में आने वाले अधिकतर लोगों की मौत 48 घंटे के भीतर हो सकती है ये बेहद ही घातक है WHO को यूरोप के कई अन्य देशों ने ग्रूप A स्टैप्टो कॉकस डिजीज के मामले में इस जाफा होनी की सूचना दी थी जिसका एक हिस्सा स्टैप्टो कॉकल टॉकसिक शॉक सिंड्रॉम भी है डबलू आच्चो के अनुसार करूना के कारण लगाए गए प्रतिबंद को हटाने के बाद सी भी इसके मामलों में बड़ोत्री देखी गई बताया जा रहा है कि जनवरी और मार्च के बीच इस संक्रमंट से लगबख 77 लोगों की मौत हो चुकी है पिछले साल इस संक्रमंट से 97 मौते हुई थी STSS एक दुरलव लेकिन गंभीर बैक्टिरिया इंफेक्शन है ये तब होता है जब बैक्टिरिया शरीर के भीतर, टिशूज और खून की धारा में फैल जाता है शुरुआत में मरीजों को बुखार, मास पेशियों में तर्द और उल्टी जैसे लक्षन होते हैं लेकिन ये स्तिती तेजी से जानलेवा भी हो सकती है इसमें मरीज को लो ब्लट प्रेशर, शरीर में सूजन और कई अंगों का काम करना बंद कर देना जैसे लक्षन सामने आए हैं CDC के अनुसार बात की जाए तो STSS group A, Streptococcus bacteria के कारण होने वाली ये एक बिमारी है ये तब होती है जब ये bacteria शरीर में भीतर tissues और blood में घुस जाते हैं और एक विश्यक पदार्थ छोड़ देते हैं इससे body घातक reaction कर देती है हाला कि इससे पीडित व्यक्ति से किसी दूसरे व्यक्ति में संक्रमन फैलनी की संभावना कम होती है STSS की शुरुआत में अगर बात की जाए तो इसके लक्षणों की बुखार, ठंड लगना, मास पेशियों में दर्द, मिचली और उल्टी जैसे लक्षण नजर आते हैं 24 से 48 घंटों के अंदर ये लो ब्लेट प्रेशर अंगों की विफलता, तेज दिल की धड़कन और सांस लेने में तकलीव जैसी समस्याएं पैदा कर सकता है कितना जानलेवा है ये STSS आपको बता दे, ग्रूप A, स्ट्रॉप्टो, कॉक्कस यानि की आमतोर पर बच्चों में ये बैक्टीरिया, स्टैप, थ्रॉट के कारण बनता है लेकिन अडल्ट्स यानि की बड़ों में ये हाथ, पैरों में दड़, सूजन, बुखार और लो ब्लेड प्रेशर जैसे गंभीर लक्षण पैदा कर सकता है ये स्टिती तेजे से बिगड़ कर मौत का कारण बन सकती है खास कर पचास साल से अधिक उम्र के लोगों में इन गंभीर लक्षणों के इलाज और जटिलताओं को रोकने के लिए जल से जल आपको डॉक्टर से सला लेने की बहुत जरूरत है मास खाने वाले बैक्टीरिया से रोक्था साफ सफाई बनाए रखे STSS से बचाव के लिए अच्छी तरह से हाथ दोना और खास बातों का खयाल रखना यानि की अगर आप खासते हैं चीकते हैं उस वक्त भी मूँ ढखना बहुत जरूरी है अच्छी आदतों का पालन करना बहुत जरूरी है गाव को की जो देखबाल होती है जो आपके गाव हो जाते हैं वो नहीं भड़ते हैं तो उनकी देखबाल करना भी बहुत जरूरी है किसी भी घाओ को साफ रखें, जो भी घाओ आपके किसी भी शरीर पर है, उसे साफ रखना और संक्रम्न के किसी भी लक्षट दिखने पर डॉक्टर से सला लेना इससे बैक्टीरिया को शरीर में फैलने और STSS का कारण बनने से रोका जा सकता है आपको बता दी कि अगर इसके टेस्ट की बात की जाए, तो STSS का पता लगानी के लिए कई टेस्ट की जाते हैं जिसमें ब्लड टेस्ट शामिल है, इस टेस्ट से ग्रुप A, स्ट्रेप्टो कॉकस बैक्टीरिया का पता लगाया जा सकता है और शरीर के अंगों के कामकाच की जाच की जा सकती है इसके साथ ही STSS का इलाज, STSS का इलाज की बात की जाए, तो एंटी बायोटिक दवाओं से किया जाता है जिनें infection के जरीए, आपको बता दें, जिस तरीके से देखते हैं, infection लगातार फैल रहा है उसको control करने के लिए injection का इस्तमाल किया जाता है, ये दवाओं बैक्टीरिया को खतम करने में मदद कर दी है मरीजों को उनके blood pressure को समाने बनाए रखने और अंगों को ठीक से काम करने में मदद के लिए तरल पदार्थ भी दिये जाते हैं गंभीर मामलों में संक्रमित अगर बात की जाए, टिशूस को निकालने के लिए सरजरी की भी जरुरत हो सकती है ऐसे में जो जपान से तस्वीरे आ रही है वो लोगों को हैरान कर रही है एक ऐसा bacteria जो मास खाने वाला bacteria है जो आपके शरीर में घर कर ले तो आपके शरीर को जड़ से खतम करते है ऐसे में 48 घंटों के अंदर मौतों का आकड़ा बता रहा है कि इनसान की मृत्यू 48 घंटे के अंदर हो रही है यानि कि ये COVID की से भी जादा भयंकर बिमारी साबित हो सकती है ऐसे में कई देश इसकी चपेट में है फिलाल जैपान के जो तमाम और इलाकी है वो इसकी चपेट में है लेकिन भारत में अब अभी ऐसी कोई जानकारी सामने नहीं आई है फिर भी सतर्कता बरतने की ज़रत है अभीकले मेरे साथ बस से इतना ही देखते रहें इन खबर धन्यवाद